इस video में बात करेंगे BA program semester 4 की history of India 1700 से लेके 1950। most important question की सीरीज डिस्कस कर रहे हैं हम। लास्ट video में भी यही डिस्कस किया था विद सॉल्यूशन। सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन भी आपको दिया गया है इसके अंदर, तो video आपके बहुत काम आने वाली है। टेलीग्राम पे जाके आप इस ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें, एकलव्य स्नातक वन के नाम से ग्रुप है। इस टेलीग्राम चैनल पे आपको लेक्चर की पीडीएफ मिल जाती है, तो इसको आप जरूर ज्वाइन करें। इंस्टा पे मुझे फॉलो कर सकते हो, आपकी क्वेरी या क्वेश्चन है तो यहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हो, यूज़र नेम आपके सामने। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा है, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त की मुख्य विशेषताओं को संक्षेप में बताइए। ईस्ट इंडिया कंपनी को अंततः इससे क्या-क्या लाभ हुए और हानियाँ हुई। देखिए, जब बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन लागू हो गया था ना, ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिश की थी, आप सभी को पता ही है। अंग्रेजों का जब आधिपत्य हो गया था भारत पर, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय किसानों पर जो है ये कर लगाया था, स्थायी बंदोबस्त नाम का कर लगा दिया था, ठीक है। तो इसकी क्या-क्या विशेषताएं थी, इसको हम डिस्कस करने वाले हैं। स्थायी बंदोबस्त मुख्यतः जो लागू हुआ था वो कहाँ-कहाँ लागू हुआ था? बिहार में, बंगाल में, उड़ीसा में, बनारस में, ठीक है। मेनली इन चार शहरों में इसको लागू किया गया था। और उस समय का जो ब्रिटिश भारत था ना, यानी कि उस समय जो ब्रिटिश ब्रिटिशर ने जितने एरिया पे कब्जा किया था, ये लगभग 19% भूभाग था उसका, यानी 19% भूभाग पे ये जो कर लगाया गया था स्थायी बंदोबस्त नाम का, ये ब्रिटिशर द्वारा लगाया गया था। अब इसमें था क्या, इन क्षेत्रों में लागू की गई व्यवस्था के अंतर्गत जमींदार के साथ स्थायी रूप से अनुबंधन किया गया था। बेसिकली इसमें होता क्या था, जो ब्रिटिशर थे वो जमींदारों के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करते थे, ठीक है। उस कॉन्ट्रैक्ट में होता क्या था कि एक तरफ तो होगा ब्रिटिशर का अधिकारी और एक पॉइंट पे होगा जमींदार, और निचले पॉइंट पे कौन होगा, किसान होगा, सबसे निचले पॉइंट पे होगा किसान। तो जो ब्रिटिशर्स थे वो कॉन्ट्रैक्ट करते थे किससे, जमींदार से, ठीक है। वो डायरेक्ट किसान से कॉन्ट्रैक्ट ना करके जमींदार से कॉन्ट्रैक्ट करते थे। और यहाँ पर जमींदार को वो क्या बोलते थे कि देखिए ग्यारह बटे दस का जो हिस्सा रहेगा ना, यानी कि अगर किसान ग्यारह फसल उगाता है तो दस हिस्से जो हैं वो मुझे मिलने चाहिए। किसको मिलने चाहिए, ब्रिटिशर्स को मिलने चाहिए, और जो एक हिस्सा बचेगा वो तुम रखोगे, ठीक है। तो इस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट करते थे किससे, जमींदारों के साथ। जमींदारों के साथ एक अनुबंधन कर लेते थे, कॉन्ट्रैक्ट साइन करा लेते थे उससे कि इस प्रकार से तुम्हें कर जो है हमें जमा कराना है। ये किसकी नीति थी, अंग्रेजों की नीति थी, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त एक तरह का कर था जो उस समय भारतीय किसानों के ऊपर लगाया गया था अंग्रेजों के द्वारा।
इसकी विशेषताएं क्या थी स्थायी बंदोबस्त की? इस व्यवस्था में जमींदारों को भूमि का मालिक माना गया था, ठीक है। जमींदारों को उन्होंने कहा भाई तुम भूमि के मालिक हो, लेकिन एक्चुअल में ऐसा था नहीं, वो भूमि के मालिक उनको नाम का बनाया गया था। उनको कहा भाई तुम भूमि के मालिक हो, उन्हें जमीन खरीद बिक्री का अधिकार भी दे दिया गया था, ठीक है, कि तुम जमीन को खरीद भी सकते हो बेच भी सकते हो, ये अधिकार उन्हें दे दिया था। कंपनी और जमींदारों के बीच एक अनुबंधन किया गया। इसमें उत्पादन चाहे ज्यादा हो या कम हो, लेकिन कंपनी को एक निश्चित राशि प्राप्त होनी, जो निश्चित राशि उन्होंने बना दी थी ना, वो उन्हें चाहिए थी। यानी कि कंपनी ने क्या कहा कि जमींदारों से, जमींदारों को कंपनी ने कहा कि हमें एक निश्चित राशि जो चाहिए, हमने जो कर डिसाइड कर दिया वो कर दिया, अब चाहे फसल उगे ना उगे, बर्बाद हो जाए, कुछ भी हो जाए, हमें उससे मतलब नहीं है, तुम कितना भी उत्पादन करो, ठीक है, हमें तो जो कर चाहिए वो चाहिए। उन्होंने एक निश्चित रकम डिसाइड कर दी थी कि हमें इतना कर चाहिए। अब जमींदार क्या करते थे, जमींदार किसानों पे दबाव बनाते थे कि तुम्हें अत्यधिक काम करके अत्यधिक फसल उगानी, अत्यधिक उत्पादन करना है ना। तो कुल मिला के जो नुकसान हो रहा था वो किसका हो रहा था, किसानों का हो रहा था। और फायदा हो रहा था किसका हो रहा था, ब्रिटिश ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी का हो रहा था। तो इन्होंने क्या करा, उस कॉन्ट्रैक्ट में बोला कि भाई हमारी एक निश्चित रकम है, हमें वो चाहिए, हमें वो मिलनी चाहिए, बाकी उत्पादन चाहे कम हो ज़्यादा हो ना हो, हमें इससे मतलब नहीं है। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने जमींदारों के साथ साइन किया। जमींदारों को भूमि पर अधिकार तब तक था। अब देखिए ये यहाँ पर एक चीज और बता रहे हैं कि जमींदारों को भूमि के ऊपर जो अधिकार दिया गया था ना, अभी पीछे मैंने आपको बताया कि जमीन को बेचने का मालिकाना हक उन्हें दे दिया था, ऐसा नहीं था। जमींदारों को उन्होंने अधिकार तो दिया था, लेकिन वो अधिकार तब तक था जब तक वो निश्चित तिथि को नियत राशि सरकार को देते रहे। यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बहुत दिमाग लगाया था और उन्होंने कहा कि हमने एक डेट डिसाइड कर दी है, ठीक है, उस डेट पर हमें, हमने जो निश्चित रकम डिसाइड की है, यदि तुम उस डेट पे हमें देते रहोगे तो ठीक है, तुम्हारा, तुम्हारे पास मालिकाना हक रहेगा, अदरवाइज इसको कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो ये इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए थे जमींदारों के साथ, किसने, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में। और ये सब कुछ था किसके अंतर्गत, स्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त नाम का जो कर लगाया गया था उसके अंतर्गत ये सारे कॉन्ट्रैक्ट थे। अगला था भू राजस्व में एक बटा ग्यारह हिस्से पर जमींदार का, जबकि दस बटा ग्यारह हिस्से पर सरकार का हक था। तो देख रहे हो आप कितना बड़ा कर, दस बटा ग्यारह, यानी कि ग्यारह में से दस हिस्सों पर जो अधिकार था वो किसका था, ब्रिटिशर्स का था, बिना कुछ करे। तो इस तरह से जो है स्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया था भारतीय किसानों पर जमींदारों के साथ मिलकर के। इससे किसानों का तो नुकसान हो ही रहा था, फायदा किसका हो रहा था, कंपनी का फायदा हो रहा था, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, औपनिवेशिक काल में जाति आंदोलनों ने किन किन मुख्य मुद्दों को उठाया? ठीक है, ज्योतिराव फूले और बी आर अंबेडकर की विशेष संदर्भ में विवेचना कीजिए। देखिए, औपनिवेशिक काल के अंदर ना बहुत सारी कुरीतियां थी हमारे समाज में। एक तो सबसे बड़ी कुरीति ये थी कि महिलाओं को शिक्षा देने से रोका जाता था। ठीक है, महिलाओं के लिए बाहर जाके शिक्षा प्राप्त करना अच्छा नहीं माना जाता था। महिलाओं को घर की महिला माना जाता था, मतलब उसे घर से बाहर निकलने की अनुमति नहीं थी, शिक्षा प्राप्त करने की अनुमति नहीं थी। दूसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, जातिवाद फैला हुआ था। ठीक है, ब्राह्मणवाद फैला हुआ था, जातिवाद फैला हुआ था, निचली जातियों को जो है उसका शोषण किया जाता था। तो ये सारी सामाजिक कुरीतियां थी उस समय। अब इनको जो दूर करने का विशेष कदम उठाए थे ना, वो शुरुआत की थी ज्योतिराव फूले के द्वारा। ज्योतिराव फूले एक महान समाज सुधारक रहे हैं। इन्होंने खुद तो आ, खुद तो इन्होंने ऐसे काम किए ही थे, साथ में इनकी बीवी जो थी सावित्री बहन फूले, इन्होंने भी मिलकर के समाज सुधार के अनेक कार्य किए थे। तो औपनिवेशिक भारत में जाति विरोधी आंदोलन द्वारा उठाए गए जो मुद्दे थे वो क्या थे? महिलाओं की स्थिति के संबंध में सुधार। ठीक है, महिलाओं की स्थिति क्या सुधार लानी थी कि महिलाओं को शिक्षित करना है सबसे पहले तो, क्योंकि महिलाएं शिक्षित होगी तो घर शिक्षित होगा। ठीक है, और घर शिक्षित होगा तो सब कुछ ठीक रहेगा। तो पहला मुद्दा था कि भाई महिलाओं को शिक्षित किया जाना है, समाज सुधार का पहला मुद्दा था ये। उसके बाद उत्पीड़ित जातियों के लिए समानता होनी चाहिए। जो भी निचली जातियों के साथ उत्पीड़न हो रहा था उसको खत्म किया जाए, किस प्रकार से उसको खत्म करना है इसके पक्ष में काम किया इन सबने। धर्म और कर्मकांड में सुधार किए गए। ठीक है, धार्मिक रूप से किस प्रकार से जो निचली जाति है उनको परेशान किया जाता था, किस प्रकार से उनका शोषण किया जाता था उस समय में, तो उस सबको किस प्रकार से अलग करना और एक सामान्य स्थिति में लेके जाना है। ठीक है, ये इनका मेन मुद्दा था। भारत में निचली जातियों के आंदोलन जो है 19वीं सदी के मध्य में चालू हुए थे। ठीक है, भारत में निचली जातियों के जो आंदोलन रहे, यानी निचली जातियों को जो उनके अधिकार दिलाने थे, वो 19वीं सदी के मध्य में स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, जो इसके प्रणोता थे, यानी कि जो जिन्होंने इन्वेंशन, जिन्होंने स्टार्ट किया था कि भाई किस प्रकार से इनको इनका अधिकार दिलाया जाए, जो सामाजिक ये कुरीति थी इसकी पहचान करके इसको दूर करने का प्रथम प्रयास जो था वो ज्योतिराव फूले के द्वारा रखा गया था। ज्योतिराव फूले ने प्रथम पहल की थी कि किस प्रकार से जो निचली जातियां हैं, जो महिलाएं हैं, उनको किस प्रकार शिक्षा दी जाए, निचली जातियों के जो अधिकार है उन्हें किस प्रकार से मिलने चाहिए। इसके पक्ष में काम करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? ज्योतिराव फूले थे। इनके बाद आए doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar Jyotirao Phule को अपना गुरु मानते थे और इनकी जो इनकी जो सोच थी उस सोच को आगे बढ़ाया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने।
तो इन्होंने अपनी अहम भूमिका निभाई निचली जातियों को उनका अधिकार दिलाने में, और 19वीं सदी के अंत तक देश के विभिन्न हिस्सों में कई जाति विरोधी आंदोलन जो है वो स्टार्ट हो गए थे, है ना। यानी कि 19वीं सदी के अंत तक आकर के लगभग पूरे देश के अंदर ना लोग जागरूक हो गए थे और लोग ये समझ गए थे कि किस प्रकार से उनका शोषण हो रहा है, और ये जाति विरोधी आंदोलन जो है ये बड़ा रूप लेने लग गए थे। इसके बाद मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि उदारवादी कौन थे? उदारवादी कौन थे? क्या वे राजनीतिक याचक थे? अब उदारवादी कौन थे ये आपको पता होना चाहिए। उदारवादियों की शुरुआत कहाँ से होती है ये जानिए आप। देखिए 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में। उस समय जो है अंग्रेजों का शासन था। किसका शासन था? अंग्रेजों का शासन था। लेकिन अंग्रेजों के शासन के साम-, साथ ही जो है कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी। तो 1905 तक जो है, 1885 से 1905 तक उदारवादियों का जो कहते हैं उदारवादी जो कांग्रेस में ज़्यादा थे, ठीक है, उदारवादियों की संख्या ज़्यादा थी 1905 तक। 1885 से 1905 तक कांग्रेस की गतिविधियों पर उदारवादियों का प्रभुत्व बना हुआ था। यानी कि जो भी लोग उस समय थे ना, अब कौन-कौन लोग थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी हो गए, दादा भाई नौरोजी हो गए, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित मदन मोहन, ये सभी कौन थे? ये सभी थे उदारवादी, ठीक है। इनकी सोच उदारवादी थी। उदारवादी सोच क्या है ये बता देता हूं मैं आपको। उदारवादी सोच थी कि जो ब्रिटिशर्स कर रहे हैं ना वो ठीक कर रहे हैं, है ना, यानी कि उनके साथ ही हमें आगे बढ़ना है। उनकी कुछ नीतियां उनको ठीक लगती थी कि इनकी कुछ नीतियां ठीक है जिससे देश का भला हो सकता है, है ना। उनके न्याय पर उन्हें विश्वास था कि जो न्याय कर रहे हैं वो ठीक न्याय कर रहे हैं। कुछ इस प्रकार से सोच थी उदारवादियों की। ये उदारवादी नेता, या ये भी कह सकते हो कि इनका जो व्यवहार था वो काफी नर्म था, नर्म व्यवहार के लोग थे, ठीक है। इस काल को क्या कहा गया? इस काल को कहा गया उदारवादी युग। उदारवादी नेता अंग्रेजों के न्यायप्रियता में विश्वास रखते थे। देखिए न्यायप्रियता यानी कि ये समझते थे कि अंग्रेजी शासन जो चल रहा है, जो उसकी न्याय प्रणाली है वो ठीक है, हमें इसमें विश्वास रखना चाहिए, वो कहीं ना कहीं ठीक काम कर रहे हैं। ब्रिटिश शासन के प्रति राजभक्त थे, ठीक है, ब्रिटिश शासन के प्रति कहीं ना कहीं वो राजभक्त थे, वो मानते थे कि जो शासन चल रहा है वो ठीक है। पाश्चात्य सभ्यता के प्रबल समर्थक थे, ठीक है, पाश्चात्य सभ्यता बाहर की जो सभ्यता थी उसके प्रबल समर्थक थे। ब्रिटेन के साथ स्थायी संबंध बनाए रखने के समर्थक थे। इनका मानना था कि ब्रिटेन के साथ रह करके भारत जो है वो ग्रोथ कर सकता है, भारत, भारत की ग्रोथ के लिए ब्रिटेन का होना अति आवश्यक है।
उदारवादी ब्रिटिश शासन के भारत के लिए वरदान मानते थे। वो कहते थे कि जो ब्रिटिश शासन है वो कहीं ना कहीं एक अच्छी नींव लेकर आया है भारत के लिए, ठीक है, वो इसे वरदान मानते थे। भारत की प्रगति के लिए ब्रिटिश शासन को आवश्यक समझते थे। उदारवादी नेता राजनीतिक एवं प्रशासनिक क्षेत्र में धीरे धीरे सुधार लाने के पक्ष में थे। समझ गए आप, ये लोग धीरे धीरे सुधार लाने के पक्ष में थे कि किस प्रकार से धीरे धीरे भारत को आगे बढ़ाया जाए। यानी कि ये क्रांतिकारी जो परिवर्तन थे ना, ये उससे कहीं अलग थे। ये कहते थे कि धीरे धीरे सुधार लाया जाएगा स्थिति में और हमें ब्रिटिशर्स के साथ मिलकर के आगे चलना चाहिए। ब्रिटिश की नीतियों को ये कहीं ना कहीं पसंद करने लग गए थे। इसके बाद क्वेश्चन आता है मोस्ट इंपोर्टेंट, असहयोग एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन। असहयोग एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी के योगदान की चर्चा कीजिए, ठीक है। असहयोग आंदोलन अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाफ 1920 को गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था। जब अंग्रेजों के अत्याचार अत्यधिक बढ़ गए थे तो गांधी जी के द्वारा विभिन्न प्रकार के आंदोलन चलाए गए थे, जिसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। यह अंग्रेजों द्वारा प्रस्तावित अन्यायपूर्ण कानूनों और कार्यों के विरोध में देशव्यापी अहिंसक आंदोलन था। गांधी जी का हमेशा सभी आंदोलन अहिंसक रहे थे। एक आंदोलन, किसी आंदोलन में यदि किसी ने हिंसा का प्रयोग किया तो वो आंदोलन को छोड़ देते थे, तो वो अहिंसावादी व्यक्ति थे। तो अंग्रेजों की जो अन्यायपूर्ण नीति थी भारतीयों के विरुद्ध, ठीक है, अन्य अंग्रेजों के द्वारा जो बनाए गए कानून थे भारतीयों के विरुद्ध, किस प्रकार से वो उनका शोषण करते थे, उनके कार्यों उनकी नीतियों के विरोध में जो है असहयोग आंदोलन को चलाया गया था। इस आंदोलन में स्पष्ट किया गया कि स्वराज अंतिम उद्देश्य रहेगा, ठीक है। इसमें स्पष्ट किया गया था कि स्वराज जो है अंतिम उद्देश्य है। आंदोलन के दौरान स्टूडेंट्स ने सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में जाना छोड़ दिया था। महात्मा गांधी की हमारे देश में बहुत पॉपुलैरिटी थी उस टाइम पे। महात्मा गांधी को पूरा देश बापू कह करके पुकारता था और पूरा देश जो है उनको फॉलो करता था। तो जब भी वो कोई आंदोलन करते थे तो लोग उसके अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। तो स्टूडेंट्स ने भी सरकारी स्कूल में जो पढ़ते पढ़ने वाले स्टूडेंट्स थे, कॉलेज में पढ़ने वाले स्टूडेंट थे, उन्होंने जाना छोड़ दिया था। यहाँ तक कि जो वकील थे, एडवोकेट थे, उन्होंने भी जाना अदालत में बंद कर दिया था। कई कस्बों में तो जो व्यापारी थे उन्होंने हड़ताल कर दी थी और बढ़ चढ़ कर जो है इस आंदोलन में हिस्सा लिया था। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी का योगदान जो है वो अतुलनीय रहा है, ठीक है। महात्मा गांधी के योगदान की बात करें तो महात्मा गांधी ही थे जो पूरे देश में एकजुटता लेकर आए थे, ठीक है, एकजुटता लेकर आए थे। और इन्होंने अहिंसा का प्रयोग करते हुए, ठीक है, इन्होंने हिंसा का प्रयोग कभी नहीं किया, अहिंसा का प्रयोग करते हुए इन्होंने अंग्रेजों को घुटनों पर लेकर आए और कहीं ना कहीं अंग्रेजों को मजबूर कर दिया था अपनी मांगे मानने पर। अहिंसा और सविनय अवज्ञा आंदोलन उनके दर्शन, उनकी रणनीति और उनके नेतृत्व में आगे बढ़ा था, ठीक है। उनके नेतृत्व में ये आंदोलन आगे बढ़े थे, उनकी देखरेख में, उनके दर्शन में, उनके नेतृत्व में, उनकी रणनीतियों के द्वारा ही आंदोलन सफल हुए।
ठीक है, भारतीय जनता को एकजुट करने के साथ ब्रिटिश ब्रिटिशों को भारतीयों की मांगे मानने के लिए जो है मजबूर कर दिया था इन आंदोलनों में। तो ये आंदोलन पूरे देशव्यापी बड़े स्तर पर हुए थे, जिससे अंग्रेजों को जो है अंग्रेज मजबूर हो गए थे बातें मानने के लिए। इसके बाद डिस्कस करते हैं हम लास्ट क्वेश्चन को। लास्ट क्वेश्चन हमारा आता है टिप्पणी करो। ठीक है, ये क्वेश्चन आपने देखा होगा। ये छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पर आप अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हो। ठीक है, छोटा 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 सा एक टॉपिक होता है, जैसे प्लासी का युद्ध। मैं देख रहा था प्लासी का युद्ध एक छोटा सा टॉपिक है, इसको आप लिख करके अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो इनको आप बिल्कुल ना छोड़ें, इनको जरूर करें एग्जाम में। प्लासी का युद्ध जो हुआ था वो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। किसके बीच में हुआ था? ये युद्ध हुआ था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना थी एक तरफ तो इसमें, और दूसरी तरफ थे बंगाल के नवाब की सेना। ठीक है, अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसकी पैरवी कौन कर रहे थे? Robert Clive. रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में ये युद्ध लड़ा गया था और सिराजुद्दौला को जो है प्लासी के युद्ध में हरा दिया गया था। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि प्लासी का युद्ध हुआ था तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। किसके बीच हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुआ था और नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। और हार किसकी हुई थी? नवाब सिराजुद्दौला की हुई थी। युद्ध के क्या कारण थे, क्यों युद्ध हुआ था? सिराजुद्दौला जो था, अंग्रेज चाहते थे कि सिराजुद्दौला के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित हो जाए। ठीक है, संबंध तो स्थापित क्या करना चाहते थे, वो चाहते थे कि अल कि कैसे ना कैसे करके ना वो इस पे वर्चस्व स्थापित कर ले या फिर सिराजुद्दौला एक कठपुतली बन के रह जाए, पर ऐसा हो ना सका। इन दोनों के बीच मित्रतापूर्वक व्यवहार बना ही नहीं। तो अंतिम उद्देश्य अंग्रेजों के पास क्या बचा कि भाई युद्ध करना पड़ेगा, अब तो लड़ाई करनी पड़ेगी, लड़ाई करके हराएंगे, फिर उसके बाद कब्जा करेंगे। यही नीति थी अंग्रेजों की। सबसे पहली नीति थी फूट डालो और शासन करो। यदि फूट नहीं डलती थी तो उसके बाद फिर वो चढ़ाई कर देते थे, युद्ध कर देते थे। ठीक है, दूसरा मेन कारण था नवाब के शत्रुओं को शरण देना। जो सिराजुद्दौला नवाब के जो शत्रु थे, अंग्रेजों ने उनको शरण देनी शुरू कर दी थी। ठीक है, उसके शत्रुओं के साथ मिलना शुरू कर दिया था, उसके शत्रुओं को अपने साथ रखना शुरू कर दिया था। शरण देना ये कह सकते हो कि उसके शत्रुओं को पालना स्टार्ट करा था किसने? अंग्रेजों ने। उसके बाद अंग्रेजों ने क्या करा था, कोलकाता की किलेबंदी कर ली थी। ठीक है, कोलकाता की किलेबंदी कर ली थी, जिससे नवाब सिराजुद्दौला को पता चल गया था कि सीधे सीधे अंग्रेज उस पर वर्चस्व स्थापित करना चाह रहे हैं। व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग करना स्टार्ट कर दिया था किसने? अंग्रेजों ने। ईस्ट इंडिया कंपनी आने के बाद अंग्रेज जो कंपनी थी इसने क्या किया था, जो भी व्यापारिक सुख सुविधाएं थी, ऐसे भारतीय जो व्यापारी लोग थे उस पर अधिक से अधिक टैक्स लाना लगाना स्टार्ट कर दिया था, उनको परेशान करना स्टार्ट कर दिया था। तो व्यापारिक सुख सुविधाओं का जो वो है वो गलत तरीके से इस्तेमाल करना स्टार्ट उन्होंने कर दिया था। तो अंतिम जो बात बचती थी वो क्या बचती थी कि युद्ध। तो युद्ध हुआ फिर प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में। तो यहाँ पर अंग्रेजों अंग्रेजों की जो है जीत होती है।
उसके बाद आता है एक और छोटी सी टिप्पणी आती है कि ज्योतिराव फूले पर टिप्पणी कीजिए, ठीक है। ज्योतिराव फूले की बात करें तो हम ज्योतिराव फूले का पूरा नाम है ज्योतिराव गोविंदराव फूले। इनका जन्म हुआ था 11 अप्रैल 1827 को। ये एक महान समाज सुधारक रहे हैं, ठीक है। ब्रिटिश भारत के खानवाड़ी, जो ब्रिटिश भारत में खानवाड़ी नाम की जगह थी जो पुणे में है, ठीक है, आज वो महाराष्ट्र में है आज के समय में। तो यहाँ पर इनका जन्म हुआ। इनका पूरा नाम था ज्योतिराव गोविंदराव फूले। 11 अप्रैल 1827 को इनका जन्म हुआ था। ज्योतिराव फूले और इनकी पत्नी, ठीक है, सावित्री बाई फूले, दोनों ही एक महान समाज सुधारक थे। दोनों ने ही दलितों के लिए और महिलाओं के लिए अपना जीवन समर्पण किया था पूरा, ठीक है। दलितों को उनका अधिकार दिलाने, महिलाओं को शिक्षित करने में दोनों ने अपने पूरे जीवन की जी जान लगा दी थी। यानी जीवन के अंतिम दौर तक उन्होंने यही काम किया था कि किस प्रकार से महिलाओं को शिक्षित किया जाए, दलितों को उनका अधिकार दिया जाए, ठीक है। इन्होंने स्त्री शिक्षा और दलितों के शिक्षा का अधिकार दिलाने के लिए मिलकर काम किया। इन दोनों के लिए इन्होंने मिलकर काम किया। इन्होंने 1848 में एक स्कूल खोला था, ठीक है। सावित्री बहन, सावित्री बाई फूले ने एक स्कूल खोला था जो स्त्री शिक्षा और उनकी दशा को सुधारने का प्रथम कदम था, ठीक है। इसके क्षेत्र में यहाँ पे स्त्रियों को शिक्षा दी जाती थी, तो पहला कदम था कि किस प्रकार से स्त्री को शिक्षा दी जाए और उनके, उनके जो, उनकी जो दयनीय स्थिति है उसमें किस प्रकार से परिवर्तन किया जाए। ये पहला कदम था। 1848 में उनके द्वारा जो है एक स्कूल को खोला गया, ठीक। 24 सितंबर 1873 को इन्होंने महाराष्ट्र में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी महाराष्ट्र में किन्होंने, ज्योतिराव फूले के द्वारा। ये विधवा पुनर्विवाह के समर्थक थे और इनके द्वारा जो मुख्य पुस्तकें लिखी गई थी वो थी गुलामगिरी, छत्रपति शिवाजी, अछूतों की कैफियत, किसान का कोड़ा, तृतीय रतन। ये कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो इनके द्वारा लिखी गई थी। तो ज्योतिराव फूले और इनकी पत्नी सावित्री बहन दोनों ही बहुत बड़े समाज सुधारक रहे हैं। दोनों ने ही दलितों के पक्ष में कार्य किया है, स्त्रियों के पक्ष में कार्य किया है। तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो खत्म हो जाती है। यहाँ पर हमने पांच क्वेश्चन डिस्कस किए जो पांच टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।